चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए। हाँ जी, थर्ड में क्या बोला इसने, इवेल्युएट यूजिंग आइडेंटिटी। अच्छा, इसमें भी हमें आइडेंटिटी यूज़ करनी है, ठीक है जी, सब में आइडेंटिटी यूज़ करवा रही है हमसे। चलिए जी, फर्स्ट देखिए, फर्स्ट क्या है मेरा 104। देखिए जी, इसमें आइडेंटिटी हमें यूज़ करनी है, लेकिन हमें पहले इसको बनाना पड़ेगा। देखो जब भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे ना, आप इसको देखो बहुत सारे त-, आप इसमें आइडेंटिटी कैसे बना सकते हो। आप इसको लिख सकते हो 100 प्लस 4 का स्क्वायर, सो ए प्लस बी का स्क्वायर वाली x plus Y whole square वाली आइडेंटिटी बन जाएगी। इसको आप लिख सकते हो फॉर एग्जांपल, uh, लेट्स से 105 माइनस 1, ठीक है, तो, तो इसमें कौन सी, इसमें कौन सी लग जाएगी, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। ऐसे आप लिख सकते हो। दोनों में से आपको कौन सा प्रेफर करना है, ये वाला। क्यों? क्योंकि जब भी आप इसको बनाओगे ना, आप ऐसा बनाना कि यहाँ पे ऐसा नंबर आए, 10, 100, 1000, ऐसा नंबर आए, कैलकुलेशन में ईजी हो जाएगा। आप खुद सोचो, इसको जब आप कैलकुलेट करोगे ना, आसानी से कर पाओगे। इसकी कैलकुलेशन थोड़ी डिफिकल्ट है, क्योंकि 105 को 105 से मल्टीप्लाई करो, देखो 100 को 100 से मल्टीप्लाई करो, आंख बंद करके 1 2 3 4, 105 को 105 से मल्टीप्लाई करो, थोड़ा सोचना पड़ेगा, है ना, ये ज़्यादा ईजी है, ठीक है। तो आपको ऐसी आइडेंटिटी बनानी है तो आपका ज़्यादा ईजी हो जाए। <clears throat> तो सबसे पहले आप इसको लिखेंगे 100 प्लस 4 का होल स्क्वायर। अब आप लिखेंगे यूजिंग, ये मेरा जी खराब के बनता है हर बार, अच्छे से बनाऊंगा, using identity x plus Y का whole square, x square plus Y square plus two x Y. कोई बच्चे यहाँ पे लिखना चाहे ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो भी सही है, कोई मसला नहीं है, ठीक है। कोई ऐसे लिखना चाहेगा ना आइडेंटिटी ऐसे ऐसे, तो A square plus B square plus two A B, कोई मसला नहीं है, कोई गलत नहीं कर सकता, ठीक है। कोई गलत करे तो मुझे, मुझे बता देना। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। तो 100 का पहले है ना, इसको ये लिख लेते हैं, अब लिखते हैं इसको 100 का स्क्वायर प्लस वाई कितना है 4, सो 4 का स्क्वायर प्लस टू एक्स और ये हो गया मेरा वाई। सॉल्व कर दो, 1 2 3 4 प्लस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस टू हंड्रेड को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 800। इसको मल्टीप्लाई कर, इसको प्लस करोगे तो कितना आएगा देखो, उम, 10816, ये मेरा आंसर हो गया 10816। चलिए रब करते हैं इसको। सेकंड पार्ट देखिए इसका, वो कितना है हमारा 499। तो इसको कैसा बनाएंगे देखो, इसको बना सकते हो आप 400 प्लस 99 या फिर इसको 500 माइनस एक, ठीक है, ऐसे बना सकते हो। अब खुद सोचो कौन सा ज़्यादा इजी है, इसमें ज़्यादा कैलकुलेशन हमारी आसान है, क्यों, 1 है इसमें 99 है, ठीक है, और यहाँ पे 400 है 500 है, तो ठीक है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे, ठीक है ना, कैसे लिखेंगे इसको हम, 500 माइनस 1, आंसर सेम आएगा, कैसे भी कर लो। यूजिंग आइडेंटिटी एक्स माइनस वाई का whole square, so x square plus y square minus two x y. So पाँच सौ का हो जाएगा प्लस वन का हो जाएगा माइनस टू पाँच सौ एक्स और ये वाई मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फाइव, दो जीरो है तो दो बार कितना, एक दो तीन चार, पाँच सौ का स्क्वायर ये होता है, ठीक है, प्लस वन माइनस हज़ार, ठीक है। सो अब देखिए कहाँ गया बच्चों मेरा कैलकुलेटर, जल्दी से आ जा भाई, जल्दी कर देते हैं। दो पाँच, इसमें जब हमने माइनस किया हज़ार आया ये, इसमें हमने प्लस किया <clears throat> वन, ठीक है, प्लस वन, तो two four nine zero zero one, ठीक है ना, two four nine zero zero one, ये मेरा आंसर हो गया, ठीक है। चलो इसको भी रब करते हैं। फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड करेंगे। थर्ड देखिए सौ मल्टीप्लाई सौ, ठीक है, minus eighty three multiply eighty three और नीचे कितना है सेवेंटी। इसको सॉल्व करना है। पहले इसको हम कैसे लिख सकते हैं, देखो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, सौ पूरे का होल स्क्वायर, मतलब सौ को दो बार ऐसे, इसको भी ऐसे लिख सकता हूँ माइनस एट्टी थ्री दो बार, ठीक है, अपॉन में सेवनटीन। अब यहाँ पे मैं आइडेंटिटी लगा दूंगा, कौन सी, देखिए यहाँ पे लगेगी, देखो a x square minus y square, ठीक है। तो पहले यहाँ पे लिख देते हैं, अब यहाँ पे लिखेंगे हम यूजिंग आइडेंटिटी, कौन सी, x square minus y square, कितना हो जाएगा एक्स प्लस वाई और x minus y, so x plus y, ठीक है जी, दूसरे में एक्स माइनस वाई, नीचे कितना हो जाएगा सेवनटीन। <clears throat> बच्चों मेरा चैनल प्लीज़ सपोर्ट करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स को शेयर करो। Ad free, ad free videos आपको मेरे चैनल पे देखने के लिए मिलती हैं। मेरा गला भी ख़राब हो गया, वन सेकेंड। <clears throat> तो बच्चों एड फ्री वीडियोस मेरे चैनल पे आपको देखने के लिए मिलती हैं, कोई एडवर्टीजमेंट नहीं आता, मैंने सारे एडवर्टीजमेंट ब्लॉक कर रखे हैं, ठीक है। तो मुझे सपोर्ट करो, बहुत मेहनत लगती है वीडियोस बनाने में, ठीक है। चलिए चलिए इसको सॉल्व करते हैं। हंड्रेड में से अगर एट्टी गए तो बचेंगे हमारे ट्वेंटी, ट्वेंटी में से थ्री और माइनस कर दो तो बचेंगे हमारे सेवनटीन, ठीक है। ये मेरा स्टाइल है। अब देखिए, सॉरी इसे तो प्लस करना था ना भाई, तो सेवनटीन आ जाएगा हमारा यहाँ पे, ये वाला सेवनटीन, हंड्रेड और इसको प्लस करेंगे तो वन एट थ्री ऐसे, नीचे है सेवनटीन, सेवनटीन से सेवनटीन कट गया, सो वन एटी थ्री हो गया हमारा आंसर। चलिए फोर्थ पार्ट देखिए इसका, देखो ये है, इसको पहले हमें आइडेंटिटी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब कुछ अरेंजमेंट करना पड़ेगा। अब ध्यान दो, देखो अगर आप ध्यान देंगे ना, अगर इसमें मैं ज़ीरो, सॉरी इसमें अगर मैं पॉइंट ज़ीरो एट ऐड कर दूँ तो कितना बनेगा ये, तो मेरा ये बनेगा टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। इसमें से अगर मैं माइनस कर दूँ तो मेरा कितना बनेगा? टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो तो सेम आ गया, मतलब यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट एट का, आप सॉरी यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे ज़ीरो है ज़ीरो, ठीक है, इस तरीके से। तो इसका मतलब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखो इसको लिखूंगा मैं टू पॉइंट से टू माइनस ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है, या फिर आपको ऐसे दिखाता हूँ सिंपल, इसको आप ऐसे लिखो टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो माइनस ये, ठीक है, पॉइंट ज़ीरो एट ऐसे मल्टीप्लाई, इसको कैसे लिखोगे आप, two point zero zero plus point zero eight, point से पहले आप ज़ीरो लगा सकते हो, ठीक है, थोड़ा अच्छा लगता है और थोड़ा समझ भी आता है कि हाँ पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है, ये लगा लो माइनस है, ये पॉइंट हो गया, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो इसको सॉल्व करोगे वापस से बनेगा, इसको सॉल्व करोगे वापस से बनेगा। अब मेरी आइडेंटिटी बन गई कौन सी, यूजिंग आइडेंटिटी x minus y और x प्लस वाई किसके बराबर होगा बच्चों, x square minus y square. तो टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो हो गया मेरा x, तो इसका square minus zero point zero eight मेरा हो गया y, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, फोर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो आएगा, ठीक है। सो टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो हमारा बेसिकली टू ही होता है, राइट। तो सिंपल मैं क्या लिख दूंगा इसका आंसर फोर, ठीक है, माइनस इसका कर लेते हैं भाई, देखो मैं कैलकुलेटर से कर लेता हूँ, आप नॉर्मली कर लेना। Zero point zero eight multiply zero point zero eight, ये मेरा आएगा zero point zero zero six four, ठीक है, ये आ जाएगा। अब कैसे, अब शॉर्ट ट्रिक भी समझिए, एट को एट से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, देखो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट है ना, इसको बस आप एट समझो, अभी एट को एट से मल्टीप्लाई करा सिक्सटी फोर। अब पॉइंट देखो, चलो आप ऐसे कंफ्यूज हो जाओगे, सिंपल आप कर लेना यार, कैसे करोगे, देखो ऐसे कर लेना यार, zero point zero eight zero point zero eight multiply करके देखना आंसर आ जाएगा, नहीं तो शॉर्ट ट्रिक ये थी, देखो zero point zero eight multiply zero point zero eight, eight को एट से मल्टीप्लाई करो सिक्सटी फोर। अब पॉइंट देखो कितने के बाद है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यहाँ पॉइंट आएगा, ऐसे जीरो आएगा, ठीक है। तो बेसिकली ये था। अब फोर में से हमें इतने माइनस करने हैं, तो कैसे माइनस करेंगे, फोर पॉइंट एक दो तीन चार, किसी भी नंबर के बाद मैं पॉइंट लगा के कितने भी जीरो ले सकता हूँ, two point zero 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 ये हमारा टू ही है बेसिकली, तो ये हमारा फोर ही है बेसिकली, ठीक है। तो जीरो पॉइंट, पॉइंट के नीचे पॉइंट आता है, जीरो जीरो सिक्स फोर, दस में से कैरी लेंगे, दस में से चार गए छः, नौ में से छः गए तीन, यहाँ पे कितना बचा नौ, यहाँ पे कितना बचा नौ, यहाँ पे कितना बचा तीन, three point nine nine three six. Answer देखता हूँ क्या आ रहा है, three point nine nine three six, ठीक है जी, आंसर कितना आ गया three point nine nine three six, ठीक है। चार पार्ट हो गए बच्चों इसके, इसके दो पार्ट है, पाँच और छठा, वो मैं अपलोड करूँगा, ठीक है, कुछ देर बाद।
चलिए अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड का फिफ्थ पार्ट। ये हमारा क्वेश्चन है, तो इसमें हमें आइडेंटिटी यूज़ करनी है। तो इसको हम पहले कैसे लिख सकते हैं, देखो क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता, हंड्रेड प्लस थ्री और हंड्रेड ठीक है, आ, ये हो गया मेरा हंड्रेड माइनस फोर। ठीक है जी, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, आपको पता होगा, आपने एक आइडेंटिटी ऐसी पढ़ी होगी, मैं आपको दिखाता हूँ कौन सी आइडेंटिटी है, x plus A x plus B वाली। ठीक है, x plus A x plus B वाली। तो इसको हम, क्योंकि हमें माइनस में लिखना है, इसको हम ऐसे लिखेंगे हंड्रेड प्लस ब्रैकेट में माइनस फोर, हम इसको ऐसे लिखेंगे। क्यों, हमारी आइडेंटिटी है ये, मान लो एक्स हो गया, ये भी एक्स है, मान लो ये ए है, ये बी है, तो एक आइडेंटिटी कौन सी है हमारी, जैसे लिखते हैं यहाँ पे using identity x plus A x plus B, ये हमारी आइडेंटिटी है जो किसके बराबर होती है, एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस ए प्लस बी, यहाँ पे फिर एक्स होता है और फिर होता है प्लस ए बी। तो ये हमारी आइडेंटिटी है, इनमें दोनों में प्लस आता है। तो अगर हमारे पास क्वेश्चन में कभी प्लस नहीं आता तो हम ऐसे बना लेते हैं प्लस, जैसे यहाँ पे माइनस आ रहा है तो प्लस करके माइनस कर लेंगे, और ये पूरा का पूरा बी है, अगर यहाँ पे माइनस आता तो प्लस करके माइनस थ्री ब्रैकेट में कर लेते। तो जब भी हम ए, जब भी हम बी लिखेंगे ना, तब हम फोर नहीं लिखेंगे, अब हम माइनस फोर लिखेंगे। कैसे देखिए, इसको हम सॉल्व, हंड्रेड का square plus A plus B, तो ए मेरा थ्री है, ठीक है, प्लस और मेरा कितना माइनस फोर ऐसे, ठीक है, और बाहर कितना एक्स मतलब हंड्रेड, ठीक है, प्लस ए बी, तो ए ये रहा और बी मेरा ये रहा, पूरा पूरा लिखेंगे माइनस फोर, तो एक दो तीन चार प्लस इसको अंदर सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, three plus minus minus three minus four, तो हो जाएगा माइनस वन, बाहर कितना है हमारा हंड्रेड, ठीक है। अब ये थ्री फोर ज़ा twelve plus minus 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 twelve, तो एक दो तीन चार ये हो जाएगा हमारा प्लस माइनस माइनस वन के मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड हो जाएगा, माइनस बारह, तो एक दो तीन चार माइनस ये कितना हो जाएगा हमारा एक सौ बारह। तो एक दो तीन चार में से आप वन वन टू माइनस करोगे तो आपका आंसर दस में से कैरी लेंगे, टेन में से टू गए एट, नाइन में से वन गया एट, नाइन में से वन गया एट, यहाँ पे बचा नाइन, तो कितना आ गया हमारा नाइन एट एट एट। तो ये मेरा क्या हो गया आंसर हो गया, बिल्कुल ठीक आंसर है। चलिए इसको रब करते हैं। चलिए इसका देखते हैं सिक्स पार्ट, लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का, कितना है नाइन्टी फाइव मल्टीप्लाई नाइन्टी सेवन। इसको पहले ठीक करते हैं, कैसे ठीक करेंगे, देखिए सिंपल है, आप इसको लिखिए हंड्रेड, हंड्रेड से करने में थोड़ा इजी होता है, हंड्रेड लिखिए और लिखिए इसको प्लस माइनस फाइव, है ना, क्योंकि मुझे एक वाली आइडेंटिटी बनानी है। इसको लिखूँगा मैं हंड्रेड प्लस माइनस थ्री, ठीक है। इसको मैं किसी और तरीके से लिख सकता था, लिख सकता था कैसे, इसको मैं लिख सकता था नाइन्टी प्लस फाइव, इसको लिख सकता था नाइन्टी प्लस सेवन। अगर मैं इसको नाइन्टी प्लस फाइव लिखता और इसको लिखता नाइन्टी प्लस सेवन, तो मुझे ये अरेंजमेंट करने की ज़रूरत नहीं थी ब्रैकेट में माइनस लेने की। लेकिन मुझे लगता है कि उससे कैलकुलेशन थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा हमारा, क्योंकि नाइन्टी फाइव को नाइन्टी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इस टाइप का हो सकता है हमारा कैलकुलेशन, राइट। सॉरी नाइन्टी को नाइन्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वो कैलकुलेशन हो सकता है। उस तरीके से भी करके दिखाऊंगा। देखो एक तरीके से ऐसे करते हैं, उससे भी करते हैं नाइन्टी, इसको दूसरे तरीके से भी करते हैं नाइन्टी प्लस फाइव और इसको लिख देंगे हम नाइन्टी प्लस सेवन, तो वो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा। करते हैं, देखो पहले इससे करते हैं, लिखेंगे यूजिंग आइडेंटिटी आप कोई भी चुन सकते हो जो आपको सही लगे। यूजिंग आइडेंटिटी, अगर ऐसा चुनोगे तो ऐसा बनाना पड़ेगा, x प्लस ए और x प्लस बी कितना होता है, x square plus A plus B x plus A B. तो देखो हमारा इसमें एक्स स्क्वायर कितना है, 90, इसका हमने कर दिया square plus A plus B five plus seven, ठीक है, प्लस फाइव और यहाँ पे हो गया हमारा सेवन, तो कितना हो जाएगा नाइन नाइन सा एट्टी वन, दो जीरो। चलो ठीक है, इसमें भी ज़्यादा कैलकुलेशन है नहीं डिफिकल्ट। प्लस अच्छा यहाँ पे हमने एक्स तो लगाया नहीं, एक्स भी तो लगाएंगे, एक्स कितना है हमारा नाइन्टी लगाएंगे ना, यहाँ पर नाइन्टी नाइन्टी लगाएंगे प्लस, ठीक है। सो पा-, पाँच दस बारह, बारह और बाहर कितना हमारा नाइन्टी जो मल्टीप्लाई होगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। चलिए एट वन ज़ीरो ज़ीरो, बारह को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह ट्वेल्व नाइन से होता है one zero eight plus one zero eight, ये जीरो का जीरो प्लस थर्टी फाइव, सबको प्लस कर देते हैं। Eight one zero zero, one zero eight zero और ये हमारा थर्टी फाइव, फाइव आठ नौ दस ग्यारह वन वन और one two eight nine, nine two one five, nine two one five, yes answer कितना आ गया इसका नाइन टू वन फाइव। ये हमारा आंसर हो गया इस वाले मेथड से। अब उस वाले मेथड से आपको करके दिखाता हूँ, आंसर दोनों में सेम आएंगे, आपको चुनना है कि आप कौन सा लेना चाहते हैं, ठीक है। चलिए इससे करते हैं तो कितना हो जाएगा हंड्रेड, मतलब एक्स हंड्रेड के स्क्वायर <clears throat> प्लस ब्रैकेट में आ जाएगा हमारा माइनस फाइव, पूरा पूरा लिखेंगे, फिर प्लस है प्लस और फिर माइनस थ्री, ठीक है, इस तरीके से हमारा आएगा ब्रैकेट में। और यहाँ पे बाहर कितना आएगा हमारा हंड्रेड, फिर लिखेंगे हम प्लस माइनस फाइव और माइनस थ्री। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, एक दो तीन चार प्लस ब्रैकेट में पाँच और तीन कितना हो जाएगा माइनस का एट, बाहर कितना हमारा हंड्रेड प्लस फाइव फाइव थ्री जा फिफ्टीन, दो माइनस है प्लस हो जाएंगे, तो एक दो तीन चार इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस आठ सौ, ठीक है, प्लस पंद्रह। अब हमने क्या करेंगे वन ज़ीरो ज़ीरो वन फाइव इसको और इस, इसको और इसको कर दिया प्लस, माइनस कर देंगे इसमें से आठ सौ, ठीक है, फाइव वन टेन में से एट गए two nine, nine two one five, nine two one five, इसमें भी आंसर ठीक आ गया। तो आप कैसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया कंप्लीट।